नमस्कार, सुबह नौ बजे की खबरों के साथ मैं हूँ प्रीति। आइए एक नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। काले धन को सफेद करने की आखिरी मोहलत, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना आज से शुरू। नोटबंदी के बाद आयकर विभाग का तीन हजार लोगों को notice. E wallet company Paytm से धोखाधड़ी का पहला मामला आया सामने, सीबीआई में की गई शिकायत, पंद्रह लोगों के खिलाफ मामला दर्ज। गोवा रैली में राहुल गांधी ने नोटबंदी की मुहिम को बताया ड्रामा, कहा गरीबों पर कैशलेस व्यवस्था ना थोपे सरकार। आज कर्नाटक के बेलगांव में करेंगे रैली। सुप्रीम कोर्ट का केंद्र और राज्य सरकारों को आदेश, एससी एसटी कानून के प्रावधान सख्ती से हो लागू, समानता के संवैधानिक लक्ष्य के लिए बताया जरूरी। देश भर के स्कूलों में ऑल इंडिया एंट्रेंस एग्जाम से हो भर्ती, संसद की स्थायी समिति ने की सिफारिश, कहा अनियमितताओं से बचने के लिए सभी राज्यों पर हो लागू। सरकार ने काला धन रखने वालों को अपना धन सफेद करने का एक और मौका दिया है। आज से शुरू हो रही प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत पचास फीसदी जुर्माना देकर अघोषित आय का खुलासा किया जा सकता है। ये योजना 31 मार्च 2017 तक जारी रहेगी। जुर्माने से जो राशि आएगी उसका इस्तेमाल गरीब कल्याण योजना के लिए किया जाएगा। इस योजना के तहत हुए खुलासे पर 50 फीसदी टैक्स और जुर्माना लगेगा। बाकी की 25 फीसदी रकम चार साल के लिए बैंक में ही जमा रहेगी, जिस पर कोई ब्याज नहीं मिलेगा। राजस्व सचिव हंसमुख अधिया ने कल इस योजना की पूरी जानकारी दी। उन्होंने कहा कि नोटबंदी के बाद जिन लोगों ने भी पांच सौ रुपए और एक हजार रुपए के पुराने नोट के रूप में अघोषित राशि जमा की है, अगर वो इस योजना के तहत जानकारी देते हैं तो उन पर ना तो मुकदमा चलेगा, ना ही उनके नामों का खुलासा होगा। हालाँकि सरकार ने चेतावनी दी है कि 31 मार्च 2017 के बाद जो पकड़े जाएँगे उनकी खैर नहीं।
इस योजना में कोई भी व्यक्ति या तो कंपनी, कोई भी एसएससी जो है वो अपनी अघोषित आय का करीब 50 percent, forty nine point nine percent to be precise, 50 percent tax surcharge and penalty भर के और उसके बाद 25 परसेंट अमाउंट डिपॉजिट के रूप में चार साल की डिपॉजिट, जिसमें बिना इंटरेस्ट, बिना कोई सूद के डिपॉजिट रखनी है सरकार के पास चार साल के लिए, तो वो डिपॉजिट करने के बाद एक डिक्लेरेशन दे सकते हैं इनकम टैक्स ऑफिसर के पास और वो अपनी अघोषित आय को डिक्लेयर कर सकते हैं।
नोटबंदी मामले में अब सुप्रीम कोर्ट की संवैधानिक पीठ सुनवाई करेगी और नोटबंदी की संवैधानिकता समेत नौ सवाल तय किए गए हैं। कोर्ट ने लोगों को राहत देने की बात सरकार पर छोड़ दी, साथ ही इस मामले में निचली अदालतों में सुनवाई पर रोक लगा दी है।
नोटबंदी से जुड़ी अधिसूचना की वैधता पर अब सुप्रीम कोर्ट की पाँच सदस्यीय संवैधानिक पीठ विचार करेगी। ये पीठ अधिसूचना से जुड़े नौ सवालों पर सुनवाई करेगी। इसमें अधिसूचना की संवैधानिकता के अलावा मौलिक अधिकारों के उल्लंघन और फैसले को बिना तैयारी के साथ लागू करने का सवाल शामिल है। इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने नोटबंदी के खिलाफ कई हाईकोर्ट में चल रहे मामलों की सुनवाई पर रोक लगा दी है। इस मामले की अब सिर्फ सुप्रीम कोर्ट में ही सुनवाई होगी।
ये गवर्नमेंट को अपना प्रूडेंस और विजडम रख के उनको देखना है। इस स्टेज पे कोई कमेंट करना ठीक नहीं होगा। ये मैटर उन्होंने लार्जर बेंच को रेफर कर दिया है। अब ये कॉन्स्टिट्यूशन बेंच द्वारा ये मैटर सुना जाएगा।
कोर्ट ने केंद्र को निर्देश दिया है कि लोगों को राहत पहुँचाने के लिए हर मुमकिन कदम उठाए। साथ ही हर हफ्ते चौबीस हजार रुपए निकासी की तय सीमा पर अमल हो। शीर्ष अदालत ने सरकारी यूटिलिटी केंद्रों में पुराने नोट के इस्तेमाल की अवधि को बढ़ाने से इनकार कर दिया।
सुप्रीम कोर्ट ने खुद इस बात को डिसाइड ना करते हुए ये बात गवर्नमेंट के पाले में डाल दी है कि वो इस मामले को लेके, क्योंकि उन्होंने ही प्रॉब्लम क्रिएट करी है, तो वो ही पब्लिक के लिए इस चीज़ को, इस प्रॉब्लम को दूर करें।
इस बीच जिला सहकारी बैंक में जमा 8000 करोड़ रुपए के पुराने नोट को बदलने के लिए सरकार तैयार हो गई है। इस बात के बारे में केंद्र ने कोर्ट में जानकारी दी। इसके साथ ही लोकसभा में सरकार ने जानकारी दी कि अगले साल 30 मार्च तक बैंकों में जमा अघोषित आय का प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत खुलासा किया जा सकता है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
सरकार 30 दिसंबर के बाद कैश निकासी की सीमा की समीक्षा करेगी। अभी एक हफ्ते में चौबीस हजार रुपए निकाले जा सकते हैं। इस बीच नोटबंदी के बाद आयकर विभाग के छापे में तीन सौ तिरानवे करोड़ रुपए से ज्यादा की नकदी और सोना जब्त किया गया है।
नोटबंदी के बाद से आयकर विभाग और दूसरी जाँच एजेंसियों ने 290 से ज्यादा मामलों में छापेमारी की है। इसमें 316 करोड़ रुपए से ज्यादा की राशि जब्त की गई है। इसमें 80 करोड़ रुपए के नए नोट हैं। इसके अलावा छिहत्तर करोड़ रुपए की कीमत का सोना भी पकड़ा गया है। साथ ही बैंकों में बड़ी मात्रा में राशि जमा करने वालों को 3000 से ज्यादा नोटिस भेजे गए हैं। सरकार ने काले धन के बारे में जानकारी देने के लिए एक नई ईमेल आईडी जारी की है।
Total seizure of 393 crore. Talking that admitted concealed income on these the basis of these surveys is about 2016, 2600 crores. So this is absolutely based on credible information and after analyzing the data with our data bank.
शुक्रवार को भी पुलिस और केंद्रीय जाँच एजेंसियों के छापेमारी में बड़ी मात्रा में नकदी जब्त की गई। आंध्र प्रदेश पुलिस ने नेल्लोर के एक होटल से एक करोड़ चौवन लाख रुपए के नए नोट बरामद किए। वहीं महाराष्ट्र के वासिम से पुलिस ने 41 लाख रुपए जब्त किए हैं। इस मामले में 11 लोगों को गिरफ्तार किया गया है।
एकूण दहा अकरा लोक होते. ते त्या त्याच्याविषयी काही सविस्तर सांगू शकलो नाही. त्याबाबतची माहिती आम्ही इन्कम टॅक्स विभागाला दिली आहे आणि सर्व पुढची कारवाई करता ही रक्कम त्यांच्याकडे सकाळी त्यांच्याकडे सुपूर्द करण्यात येईल.
नोटबंदी के बीच डिजिटल लेन देन की सुविधा देने वाली ई वॉलेट कंपनी पेटीएम ने शिकायत दर्ज कराई है कि 15 ग्राहकों ने उसके साथ छह लाख पंद्रह हजार रुपए की धोखाधड़ी की है। सीबीआई ने इस बारे में मामला दर्ज कर लिया है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Mobile wallet company Paytm से धोखाधड़ी के मामले में सीबीआई ने केस दर्ज करके जांच शुरू कर दी है। सीबीआई ने कुल छह लाख पंद्रह हजार रुपए की इस धोखाधड़ी के मामले में दिल्ली के कालकाजी, गोविंदपुरी और साकेत में रहने वाले पंद्रह लोगों के खिलाफ केस दर्ज किया है। सीबीआई ने इसके अलावा कंपनी के कुछ कर्मचारियों के खिलाफ भी मामला दर्ज किया है। पेटीएम ने कल दावा किया था कि पिछले दो साल के दौरान अड़तालीस ग्राहकों ने उसके साथ छह लाख पंद्रह हजार रुपए की धोखाधड़ी की है। कंपनी के लीगल मैनेजर एम शिव कुमार ने इस बारे में शिकायत की है। इसमें कहा गया है कि कंपनी किसी ग्राहक को मिले खराब उत्पाद के लिए भुगतान करती है और खराब उत्पाद को मंगवा पर मंगवाकर वापस मर्चेंट के पास भेजती है। ये काम कंपनी के कुछ चुनिंदा ग्राहक सेवा अधिकारियों द्वारा किया जाता है, जिन्हें खास आईडी और पासवर्ड दिए जाते हैं। पेटीएम के मुताबिक इन ग्राहकों को सामान की डिलीवरी की गई, लेकिन सामान खराब होने की शिकायत के बाद उन्होंने इसे नहीं लौटाया और रिफंड भी ले लिया। नोटबंदी के खिलाफ कांग्रेस समेत कई विपक्षी दलों ने राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी से गुहार लगाई है। मौजूदा हालात को आर्थिक आपदा बताते हुए शुक्रवार को विपक्ष ने मामले में राष्ट्रपति से हस्तक्षेप की अपील की। हालांकि इस प्रतिनिधिमंडल में समाजवादी पार्टी, बीएसपी, एनसीपी और वाम दलों के नेता शामिल नहीं हुए।
पूरे शीतकालीन सत्र में नोटबंदी का मुद्दा उठाने वाले विपक्षी दलों ने लगातार दूसरी बार राष्ट्रपति से मुलाकात की। शुक्रवार को कांग्रेस के नेतृत्व में पहुंचे प्रतिनिधिमंडल ने राष्ट्रपति को ज्ञापन सौंपा। इसमें कहा गया कि सरकार ने नोटबंदी पर चर्चा नहीं होने दी और इससे लोगों की दिक्कतें सदन में नहीं रखी जा सकी।
सरकार हर बात को नकारी, असहमति दी, कोऑपरेशन नहीं दिया और जो लोकतंत्र के हर उसूल को उन्होंने तोड़ा और हम उस उन उसूलों को अपहेल्ड करने के लिए पूरी कोशिश की, लेकिन हमारे को ये सदन को उन्होंने ठीक ढंग से नहीं चला। ये पूरी जिम्मेदारी सरकार की है और सरकार इसमें विफल हुआ है।
It was a hasty decision we have submitted to Honorable President. It was an unprepared decision and this decision caused tremendous difficulties to the common masses.
राष्ट्रपति से मुलाकात में समाजवादी पार्टी, डीएमके, बीएसपी, एनसीपी और सीपीएम और सीपीआई के नेता नहीं थे। माना जा रहा है कि राहुल गांधी के प्रधानमंत्री से अकेले मिलने को लेकर ये दल नाराज थे।
Political party, according to their own convenience, they will move forward by suppressing the feeling of others. There is no unity in the opposition also.
एक मकसद था ये नोटबंदी का प्रभाव जो पड़ रहा है जनता के ऊपर। अब उस प्रभाव के बारे में हमने पहले दिन से कह रहे थे कि राष्ट्रपति महोदय को इसके अंदर शामिल करके उनको लपेटना कोई मतलब नहीं है, क्योंकि वो कुछ खास नहीं कर सकते। तो इसलिए यहाँ पर कोई ए, ए, वो एकजुटता की मतलब वो, वो भंग हो गई या वो उसके अंदर डिसरप्शन आ गया, वो बात नहीं है।
सरकार को भी विपक्ष की एकता में आई दरार पर तंज कसने का मौका मिल गया।
कांग्रेस पार्टी इस विषय के बारे में पूरा कंफ्यूज्ड है, भ्रमित है। मोदी सरकार के इस पहल के बारे में पूरा देश साथ दे रहा है, वो उपचुनाव में भी हमारे सामने आ गया, इसलिए उसको देख नहीं, जमीन की हकीकत को देख नहीं पा रही है विपक्ष और कांग्रेस।
एक दिसंबर को 16 विपक्षी दलों के नेताओं ने राष्ट्रपति से मुलाकात की थी और नोटबंदी से जनता को दिक्कतों का मुद्दा उठाया था। पंचानन मिश्रा, Rajya Sabha TV.
संसद का शीतकालीन सत्र खत्म हो गया है। शुक्रवार को राज्यसभा की कार्यवाही अनिश्चितकाल के लिए स्थगित कर दी गई। नोटबंदी के मसले पर पूरे सत्र में दोनों सदनों में गतिरोध देखा गया। इस हालात पर राज्यसभा के सभापति मोहम्मद हामिद अंसारी ने नाराजगी जाहिर की। उन्होंने सभी पक्षों से आत्मनिरीक्षण करने की अपील की है।
Honorable members, the 241st session of the Rajya Sabha that commenced on 16th November comes to a close today.
शीतकालीन सत्र के आखिरी दिन सभापति मोहम्मद हामिद अंसारी ने सदन में जारी गतिरोध पर चिंता जताई।
The Secretary General will make available to the honorable members the relevant statistical data.
उन्होंने लगातार अवरोध पर नाराजगी जताते हुए कहा कि सभी पक्षों ने नियमों का उल्लंघन किया है।
I had fervently hoped I would not have to repeat what I said at the conclusion of the 221st session in December 2013. My hope stands belied. Regular and continuous disruptions characterized this session. The symbolism of dignified protest, so essential for orderly conduct of parliamentary proceedings, was abandoned.
सभापति ने सभी पक्षों से आत्मविश्लेषण करने की बात कही।
Deprived members of the opportunity accountability of the through and discussion.
उन्होंने कहा कि गतिरोध की वजह से आमजनों से जुड़े प्रश्न सदन में नहीं उठ सके।
All sections of the House need to introspect on the distinction between dissent, disruption, and agitation. The House functioned on the first day of the session and had a useful discussion on demonetization on November 16 and on November 24, which remained inconclusive.
सभापति मोहम्मद हामिद अंसारी ने कहा कि सदन में सिर्फ दिवंगत लोगों को श्रद्धांजलि देते समय ही शांति रही। उन्होंने कहा कि सदन में कार्यवाही सिर्फ पहले दिन ही चल सकी। सभापति ने ये भी कहा कि नोटबंदी पर सिर्फ 16 नवंबर और 24 नवंबर को चर्चा हो सकी, लेकिन वो भी अधूरी रही। कृति मिश्रा, Rajya Sabha TV.
लोकसभा की कार्यवाही को भी अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दिया गया है। सदन में करीब पूरे शीतकालीन सत्र में गतिरोध बना रहा। लोकसभा अध्यक्ष सुमित्रा महाजन ने कहा कि सत्र के दौरान सदन में 21 बैठकें हुई और इनमें महज 19 घंटे ही कामकाज हुआ। उन्होंने बताया कि अवरोध की वजह से बयानवे घंटे का कीमती समय बर्बाद हो गया। लोकसभा में सत्र के दौरान नौ सरकारी विधेयक पेश किए गए। वहीं कर अधिनियम संशोधन विधेयक और निःशक्त व्यक्ति अधिकार विधेयक पारित किया गया। साथ ही लोक महत्व के 124 मामले उठाए गए। लोकसभा अध्यक्ष ने उम्मीद जताई है कि आगामी सत्रों में काम बिना व्यवधान के होगा।
मुझे आशा है कि आगामी सत्रों में कोई व्यवधान नहीं होगा और हम सभी बेहतर ढंग से कार्य करेंगे, जिसके परिणाम स्वरूप सार्थक चर्चाएँ एवं सकारात्मक विचार विमर्श होंगे।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आरोप लगाया है कि विपक्ष भ्रष्टाचार के खिलाफ सरकार की कोशिशों का विरोध कर रहा है। कांग्रेस को आड़े हाथों लेते हुए उन्होंने कहा कि कुछ दल खुद को देश से ऊपर समझ रहे हैं। प्रधानमंत्री ने बताया कि अफसरशाही को लोगों को परेशान नहीं करना चाहिए।
शीतकालीन सत्र के आखिरी दिन बीजेपी संसदीय दल की बैठक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संसद में अवरोध के लिए विपक्षी दलों की आलोचना की। उन्होंने कहा कि पहले विपक्षी दल घोटालों के खिलाफ संसद को बाधित करते थे, अब ये विरोध काले धन और भ्रष्टाचार के खिलाफ सरकार के प्रयासों के लिए हैं।
काले उजागर ट्रेजरी बेंच भ्रष्टाचार के खिलाफ कदम उठा रही है, काले धन के खिलाफ कदम उठा रही है और विपक्ष में ज्यादातर लोग बेईमानों का साथ देने के लिए इकट्ठे हो रहे हैं।
प्रधानमंत्री ने कहा कि नोटबंदी से हो रही परेशानी 50 दिन के बाद धीरे धीरे खत्म होने लगेगी। उन्होंने कहा कि डिजिटल अर्थव्यवस्था से पारदर्शिता बढ़ेगी। उन्होंने भरोसा दिलाया कि किसी से पुराना हिसाब किताब नहीं मांगा जाएगा।
8 नवंबर के बाद जो भी मुख्य धारा में आना चाहते हैं उनको अवसर मिलना चाहिए और ये डिजिटल व्यवस्था के कारण ये संभव होगा और देश का हर व्यक्ति जी ये ये अफसरशाही का जुल्म सहने को तैयार नहीं है। मैंने सरकार के सभी अधिकारियों से कह दिया है, पुराना कोई पोस्टमार्टम नहीं करना है।
प्रधानमंत्री ने कहा कि 1971 में वांचू समिति ने नोटबंदी की सिफारिश की थी, लेकिन तब की कांग्रेस सरकार ने इस पर अमल नहीं किया। प्रणब गोस्वामी, Rajya Sabha TV.
कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी ने आरोप लगाया है कि नोटबंदी में देश की निन्यानवे फ़ीसदी जनता पिस रही है। उन्होंने ये बात गोवा में कल एक रैली में कही। गोवा में अगले कुछ महीनों में चुनाव होने हैं। राहुल गांधी ने कहा कि नोटबंदी सिर्फ़ ड्रामा है और इसमें भ्रष्टाचार और कालेधन के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होने वाली है। उन्होंने नोटबंदी को गरीब और ईमानदार लोगों पर हमला बताया। सरकार के कैशलेस भुगतान पर लगातार दिए जा रहे ज़ोर पर राहुल गांधी ने कहा कि उनकी पार्टी नकदी रहित अर्थव्यवस्था के खिलाफ नहीं है, लेकिन इसे गरीबों पर नहीं थोपा जाना चाहिए। राहुल गांधी आज कर्नाटक के बेलगांव में एक रैली को संबोधित करेंगे।
नोटबंदी का फैसला हिंदुस्तान के निन्यानवे प्रतिशत ईमानदार ईमानदार लोगों पे हमला है। हिंदुस्तान की कैश इकोनॉमी पे हमला है। हिंदुस्तान के कमजोर लोगों पर हमला है।
कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से किसानों का कर्ज माफ करने की अपील की है। प्रधानमंत्री से एक प्रतिनिधिमंडल मिला कांग्रेस का और उनसे किसानों की दिक्कतें दूर करने के लिए कहा। राहुल गांधी ने गेहूं से आयात शुल्क हटाने को भी किसान विरोधी बताया।
उत्तर प्रदेश और पंजाब के किसानों से जुटाए गए इन मांग पत्रों का मुद्दा शुक्रवार को कांग्रेस ने प्रधानमंत्री के सामने रखा। कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी संसद की कार्यवाही शुरू होने से ठीक पहले ही प्रधानमंत्री से मिलने संसद भवन स्थित उनके दफ्तर पहुँचे। राहुल ने प्रधानमंत्री को बताया कि पिछले दो साल में किसानों की हालत बदतर हो गई है और सूखे ने कई किसानों को आत्महत्या के लिए मजबूर किया है। कांग्रेस उपाध्यक्ष ने प्रधानमंत्री से किसानों का कर्ज माफ करने, उनकी फसल की वाजिब कीमत दिलाने और बिजली का बिल हाफ करने की मांग की।
जिस प्रकार सरकार ने एक लाख चालीस लाख करोड़ रुपए, एक लाख चालीस हजार करोड़ रुपए माफ किए, उसी प्रकार किसानों के लिए वो कर्जा माफ करें। पंजाब के हमारे पीसीसी प्रेसिडेंट थे, यूपी के पीसीसी प्रेसिडेंट थे, कर्नाटका की बात उठाई गई, महाराष्ट्र की बात उठाई गई।
राहुल गांधी ने बताया कि प्रधानमंत्री ने उनकी बात गौर से सुनी, लेकिन कर्ज माफी पर कोई आश्वासन नहीं दिया।
प्रधानमंत्री जी ने कहा, उन्होंने बात एक्सेप्ट की कि किसान की जो सिचुएशन है गंभीर है और कर्जा माफ के बारे में उन्होंने कुछ कहा नहीं, सुना।
दरअसल राहुल गांधी ने उत्तर प्रदेश में किसान यात्रा की थी। इसमें किसानों से दो करोड़ मांग पत्र जुटाए गए। ऐसी यात्रा पंजाब में भी हुई और वहाँ भी 30 लाख किसानों ने मांग पत्र भरकर अपनी समस्या बताई थी। इस बीच एनसीपी अध्यक्ष शरद पवार ने आरोप लगाया कि नोटबंदी के बाद किसानों को खाद बीज मिलने में दिक्कतें आ रही हैं। इससे रबी की बुआई पर असर भी पड़ रहा है।
That will definitely affect the entire sowing operation of the Rabi, and it might affect the total production and productivity, because if the quality seed is not purchased and used, quality fertilizer is not used, I think that will affect.
Sharad Pawar ने कहा कि किसान सहकारी बैंकों पर पूरी तरह निर्भर हैं, लेकिन वहाँ नकदी की कमी से किसानों को कर्ज नहीं मिल पा रहा। पंचानन मिश्रा, Rajya Sabha TV.
लोकसभा से कल पारित होने के साथ ही निःशक्त व्यक्ति अधिकार विधेयक 2016 को संसद के दोनों सदनों से मंजूरी मिल गई। विधेयक में विशेष रूप से सक्षम लोगों के लिए सरकारी नौकरी और शैक्षिक संस्थानों में आरक्षण तीन से बढ़ाकर चार फीसदी किया गया है। साथ ही ऐसे लोगों के साथ भेदभाव पर दो साल तक की सजा और पांच लाख रुपए जुर्माने का प्रावधान किया गया है। ये विधेयक बुधवार को राज्यसभा से पारित हुआ था।
That the bill
Passed. Those in favor may say aye.
शीतकालीन सत्र के आखिरी दिन विशेष रूप से सक्षम लोगों से जुड़ा विधेयक लोकसभा से ध्वनिमत से पारित हो गया।
Those against may say no. I think the ayes have it, the ayes have it. The motion is adopted and the bill as passed by Rajya Sabha is passed.
इसमें ऐसे लोगों को सशक्त बनाने के लिए संयुक्त राष्ट्र कन्वेंशन के मुताबिक प्रावधान किया गया है।
कि कोई भी दिव्यांग भारत सरकार या राज्य सरकार की योजना का लाभ लेने से वंचित नहीं होगा, ये मैं आश्वस्त करना चाहूंगा। और इस बिल को पास करने के बाद हम और ज्यादा सक्रिय होकर के तेज गति से दिव्यांगों के हित का काम करेंगे, उनका सशक्तिकरण करेंगे।
दिव्यांगों के लिए सरकारी नौकरियों और शैक्षिक संस्थानों में आरक्षण तीन से बढ़ाकर चार फीसदी किया गया है। इसके अलावा दिव्यांगों की श्रेणियों को सात से बढ़ाकर 21 कर दिया गया है। इन श्रेणी में psychological disability, leprosy, autism, mental illness, spectrum disorder और सेरेब्रल पाल्सी जैसी गंभीर बीमारियों को रखा गया है। इसके अलावा तेजाब हमले के पीड़ितों को भी जगह दी गई है। दिव्यांगों से भेदभाव पर दो साल की सजा और अधिकतम पाँच लाख रुपए के जुर्माने का प्रावधान है। दलगत राजनीति से ऊपर उठकर तमाम सांसदों ने दिव्यांगों के लिए सभी खाली पड़े पदों को भरने के अलावा जनता को जागरूक बनाने पर भी जोर दिया।
This bill is brought with a major change of 1995 Act. I'm totally agreeing the views of the government that this bill has been brought by without political things, uh, because UPS brought it, you have made some more amendments.
Bill में जो डिसेबिलिटी वर्ड है, इस वर्ड को अगर स्पेशल एबिलिटी वर्ड में बदला जाए।
There is 5% reservation in land allotment by the government. So if there is 5% reservation there, there should be 5% reservation in employment.
Situation where society is evolving, we have to be adaptable.
Yes.
So this uh, declaration by the Honorable Minister that we have listed 21 shortcomings as disabilities, that cannot be the final word on disabilities as such.
सशक्त तो पूरे साथ सबको बनाना है, सशक्त बनाना है पूरे देश के लोगों को।
Mulayam Singh ji.
राष्ट्रपति की मंजूरी के बाद विधेयक कानून बन जाएगा। नया विधेयक अब पुराने डिसेबिलिटी एक्ट उन्नीस की जगह लेगा। विधेयक के पारित होने से ढाई करोड़ से ज्यादा दिव्यांगों को फायदा मिल सकेगा। रविंद्र सिंह चौहान के साथ प्रणव गोस्वामी, Rajya Sabha TV.
देश भर के स्कूली शिक्षकों की गुणवत्ता में सुधार लाने के लिए संसदीय स्थायी समिति ने अखिल भारतीय समान भर्ती परीक्षा के आयोजन की सिफारिश की है। मानव संसाधन विकास मंत्रालय से जुड़ी स्थायी समिति की दो रिपोर्ट में कहा गया है कि केंद्रीय शिक्षक अर्हता परीक्षा यानी सीटेट की तर्ज पर इस परीक्षा का आयोजन किया जाना चाहिए। समिति ने इस परीक्षा को सभी राज्यों में समान रूप से लागू करने की भी सिफारिश की है। इसके अलावा समिति ने बड़ी संख्या में शिक्षकों के खाली पदों पर चिंता जताते हुए इसके लिए तुरंत कदम उठाने के लिए कहा है।
सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र और सभी राज्य सरकारों को एससी एसटी अधिनियम को सही तरीके से लागू करने के निर्देश दिए हैं। कोर्ट ने संबद्ध प्राधिकारियों से समानता के संवैधानिक लक्ष्य को हासिल करने के लिए अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों की रक्षा के अपने कर्तव्य का निर्वहन करने को कहा है। कोर्ट ने यह फैसला संबद्ध प्राधिकारियों की तरफ से अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार रोकथाम अधिनियम और नियमों के प्रावधान का पालन करने में नाकाम रहने की बात कहते हुए सुनाया। अदालत ने कहा कि उनके उदासीन रवैये की वजह से इस कानून के सराहनीय उद्देश्य को हासिल नहीं किया जा सका है। चीफ जस्टिस टीएस ठाकुर की अगुवाई वाली पीठ ने कहा कि इस देश में सभी नागरिकों के लिए समानता के संवैधानिक लक्ष्य को सिर्फ तभी हासिल किया जा सकता है जब अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों के अधिकारों की रक्षा की जाए। पीठ ने कहा कि रिकॉर्ड में पर्याप्त सामग्री है जो ये साबित करते हैं कि संबद्ध अधिकारी अधिनियम के प्रावधानों को लागू नहीं करने के दोषी हैं। पेट्रोल के दाम फिर बढ़ गए हैं। पेट्रोल के दाम दो रुपए इक्कीस पैसे प्रति लीटर और डीजल के दाम एक रुपए उनासी पैसे प्रति लीटर की बढ़ोतरी की गई है। बढ़ी हुई कीमतें शुक्रवार आधी रात से लागू हो गई हैं। तेल कंपनियां हर महीने की पहली और 16 तारीख को पिछले पखवाड़े में अंतर्राष्ट्रीय बाजार में औसत कीमत के आधार पर दरों में संशोधन करती हैं। इससे पहले एक दिसंबर को कीमतों में बदलाव किया गया था। उस समय पेट्रोल के दाम में मामूली तेरह पैसे लीटर की वृद्धि की गई, जबकि डीजल की दरों में बारह पैसे की कटौती की गई थी। भारत ने राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी और बौद्ध धर्मगुरु दलाई लामा के बीच मुलाकात पर चीन की आपत्ति खारिज कर दी है। विदेश मंत्रालय ने कहा कि जिस कार्यक्रम में दलाई लामा और राष्ट्रपति की मुलाकात हुई, वो गैर राजनीतिक कार्यक्रम था। दस नवंबर को हुआ ये कार्यक्रम बच्चों के कल्याण से जुड़ा था। भारत ने कहा कि दलाई लामा सम्मानित आध्यात्मिक नेता हैं। चीन ने कहा था कि भारत को चीन की चिंताओं का ध्यान रखना चाहिए। उपराष्ट्रपति मोहम्मद हामिद अंसारी ने जीवन में संतुलन के लिए बेहतर मानसिक स्वास्थ्य पर जोर दिया है। दिल्ली के एम्स में आयोजित कार्यक्रम में wellness is the key to happiness नाम की किताब के विमोचन के मौके पर उन्होंने ये बात कही। इस किताब को दिवंगत डॉक्टर के बी शर्मा और उनकी पत्नी डॉक्टर उर्मिला शर्मा ने लिखा है। किताब में जीवन में अच्छे स्वास्थ्य के लिए जीवन शैली का जिक्र किया गया है। अमेरिका ने चीन में जब्त अपनी द्रोण पनडुब्बी तुरंत छोड़ने के लिए कहा है। अमेरिकी अधिकारियों के मुताबिक समुद्र में सर्वेक्षण करने वाले जहाज यूएसएनएस बोडिच को गुरुवार को दक्षिण चीन सागर में जब्त कर लिया गया था। पेंटागन के प्रवक्ता जेफ डेविस ने बताया कि इसके जरिए जुटाए गए डेटा का इस्तेमाल पानी के अंदर चैनल की जानकारी के लिए किया जाना था। अमेरिका ने इसे अंतर्राष्ट्रीय कानून का उल्लंघन करार दिया है। वहीं चीन की ओर से अभी तक इस मामले पर कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है।
अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव में डेमोक्रेटिक पार्टी की उम्मीदवार रही हिलेरी क्लिंटन ने अपनी हार के लिए रूस की ओर से की गई हैकिंग को जिम्मेदार बताया है। एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए हिलेरी क्लिंटन ने आरोप लगाया कि रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने उनसे अपने यहाँ संसदीय चुनाव में धांधली की बात कही थी, जिसे अमेरिकी चुनाव में दोहराने की कोशिश की गई। रूस पर डेमोक्रेटिक पार्टी और हिलेरी क्लिंटन के एक प्रमुख सहयोगी के ईमेल हैक करने का आरोप है, लेकिन वो इन आरोपों से इनकार करता रहा है। बात खेलों की। जूनियर हॉकी वर्ल्ड कप के फाइनल में भारत का मुकाबला बेल्जियम से होगा। बेल्जियम की टीम लगातार दो बार की विश्व कप विजेता जर्मनी को हराकर फाइनल में पहुँची है। इससे पहले कल सेमीफाइनल में भारत ने ऑस्ट्रेलिया को पेनल्टी शूटआउट में चार दो से हरा दिया। कांटे के मुकाबले में निर्धारित समय तक दोनों टीमें दो दो गोल की बराबरी पर थीं। ऑस्ट्रेलिया ने मैच के चौदहवें मिनट में पेनल्टी कॉर्नर गोल में तब्दील कर बढ़त बना ली थी, लेकिन भारतीय टीम ने जोरदार वापसी करते हुए बयालीसवें और अड़तालीसवें मिनट पर गोल करके भारत को बढ़त दिला दी, लेकिन मैच के आखिर में ऑस्ट्रेलिया ने गोल करके बराबरी कर ली। फाइनल मुकाबला रविवार को खेला जाएगा, जिसमें भारत के सामने बेल्जियम की चुनौती होगी। क्रिकेट में चेन्नई में भारत और इंग्लैंड के बीच पांचवां और अंतिम टेस्ट मैच खेला जा रहा है। कल पहले दिन का खेल खत्म होने तक इंग्लैंड ने चार विकेट के नुकसान पर दो सौ चौरासी रन बनाए। टॉस जीतकर इंग्लैंड ने पहले बल्लेबाजी का फैसला लिया। इंग्लैंड की शुरुआत अच्छी नहीं रही और उसके दो विकेट 21 रनों पर ही गिर गए। इसके बाद मोइन अली ने जो रूट और बेन स्टोक्स के साथ मिलकर पारी संभाली। इंग्लैंड की तरफ से मोइन अली 120 और बेन स्टोक्स पांच रन बनाकर नाबाद हैं।
You get four for this.
भारत की तरफ से तेज गेंदबाज ईशांत शर्मा ने एक विकेट लिया, जबकि रविंद्र जडेजा ने तीन विकेट झटके।
Third man
पांच मैचों की सीरीज में भारत पहले ही तीन शून्य की अजय बढ़त बना चुका है।
Yadav, he's strong and fit.
भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी पीवी सिंधु ने कैरोलिना मारिन से रियो ओलंपिक के फाइनल में मिली हार का बदला ले लिया है। शुक्रवार को सिंधु ने स्पेन की कैरोलिना को रोमांचक मुकाबले में सीधे गेम में हराया। इस जीत के साथ ही सिंधु ने दुबई विश्व सुपर सीरीज फाइनल्स के सेमीफाइनल में प्रवेश कर लिया। छियालीस मिनट तक चले मुकाबले में सिंधु ने इक्कीस सत्रह, इक्कीस तेरह से जीत दर्ज की। ये सिंधु की ग्रुप बी में दूसरी जीत थी। इससे उन्होंने अंतिम चार में भी अपनी जगह पक्की कर ली है। रियो ओलंपिक के फाइनल में सिंधु मारिन से हार गई थी और उन्हें सिल्वर मेडल से ही संतोष करना पड़ा था। और अब आखिर में हेडलाइंस। कालाधन को सफेद करने की आखिरी मोहलत, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना आज से शुरू। नोटबंदी के बाद आयकर विभाग का तीन हजार लोगों को नोटिस। ई वॉलेट कंपनी पेटीएम से धोखाधड़ी का पहला मामला आया सामने। सीबीआई में की गई शिकायत, पंद्रह लोगों के खिलाफ मामला दर्ज। गोवा रैली में राहुल गांधी ने नोटबंदी की मुहिम को बताया ड्रामा, कहा गरीबों पर कैशलेस अर्थव्यवस्था ना थोपे सरकार। आज कर्नाटक के बेलगांव में करेंगे रैली।
सुप्रीम कोर्ट का केंद्र और राज्य सरकारों को आदेश, एससी एसटी कानून के प्रावधान सख्ती से हो लागू, समानता के संवैधानिक लक्ष्य के लिए बताया जरूरी। देश भर के स्कूलों में ऑल इंडिया एंट्रेंस एग्जाम से हो भर्ती, संसद की स्थायी समिति ने की सिफारिश का अनियमितताओं से बचने के लिए सभी राज्यों पर हो लागू। और इसी के साथ फिलहाल सुबह नौ बजे की खबरों में मेरे साथ इतना ही। आगे आप देख सकते हैं कलम गवाह है। नमस्कार।